Hello students, how are you? I hope you are on very very well and nice. बच्छो आप सबकी तो दीपा वाली बहुत अच्छे से मन गई हो कि उमीद करते हैं, सभी बच्छे बहुत ही अच्छे से अपनी इतनी दीपा वाली मनाए हैं, है ना? और अब आपको क्या करने पढ़ाई करनी हैं, तो अब आप लोग तयार हैं, आज आपका होमवर्क है, add the following, ठीक है? and subtract the following, दीए गए यहाँ पर, आपको capacity पढ़ रहे हैं इसमें, तो capacity में आपको पढ़ना क्या है? यहाँ पर दीए गए addition and subtraction है, तो सबसे पहले इनको आप column म लिख करके, उनके सामने आप sign लगाएंगे, यदि addition का करना है, यह plus का है, तो plus का sign लगाईए, otherwise यह subtract कर रहे हैं, तो आपको minus का sign लगाना है, तो अब आप लोग तयार है, सबसे पहले आप अपनी pencil and note book open कीजिए, ठीक है? सबने pencil ले लिए, first of all, today is mentioned, ठीक है? mention to direct, अब आपको करना क्या है, question number B, at the following, समिट अप में question number 1, यह जो है, आप लोगों ने किया है, जो की था, FIB, FIB क्या था, वो तो एक तरीके से ठीक दा करेक्ट option, ओके, अब आपको करना क्या है, question number B and C, तो सभी बच्चों लिखते जाएंगे, अब यहाँ पर दिये गए जो numbers दिये गया है, बच्चों, इन्हें अब आप क्या करना है, column में लिखिए, column में कैसे लिखते हैं, सभी बच्चों को आता है ना, इस प्रकार से, जैसे हमने question number B, में लिखा है, पहले question है, फिर देखे, 350 milliliter, then 350 milliliter, okay, is equal to, अब milliliter, इसकी unit है, इसलिए milliliter को लिखना बहुत important है, और second sign, okay, तो चलिए, अब आपको plus करना, तो सभी बच्चों को अच्छे से आता है, जल से जल्द आप लोग इसको plus कीजिए, और plus करने के बाद, answer कितना है, yes, 700 milliliter, तो देखिए, आपने लिखाना, is equal to 700 milliliter, जो बच्चे वीडियो देखते हैं पूरा, उनको एकदम समझ में आता है, कि मुझे किस प्रकार करना है, और जो बच्चे केवल एक बार देख लेते हैं, तो वो क्या होता है, बस chapter खोलते हैं, और शुरू कर देते हैं, यह भी नहीं देखते हैं कि किस प्रकार से, किस method से क करना है, ठीक है, देखिए, यह लीटर है, 10 लीटर, 275 मिली लीटर, 39 लीटर, and 375 मिली लीटर, दोनों को प्लेस किया है, बच्चो, प्लेस करने के बाद, आंसर आता है, 49 लीटर, and 600 मिली लीटर, ओके, अब आपको जिस प्रकार से अपने प्लेस के question सॉल्फ किये हैं, यहा सब्रेक्शन में भी आपको यही करना है, कि दिये के numbers को आप कॉलम में लिखिए, ओके, जहां प्लेस का sign है, वहाँ उसको क्या करेंगे, माइनस करेंगे, ओके, और बस सब्रेक्ट कर दीजे, सब्रेक्ट में यह दी आपको, रिक्वायर है केरी की, तो आप केरी लीजे, आ Otherwise आप हमेशे यह याद रखना है कि greater से smaller numbers सब्रेक्ट होते हो, ओके, हमेशा कौन सा number सब्रेक्ट होते है बच्चों, smaller number, किस से होते है, from greatest, ओके, तो greater number पहले लिखेंगे, और इसके बाद आपको लिखना है smaller number, ओके, तो यह chapter तो आपका आज complete हो जाएगा, और अब आपको पढ़ना है, इसके आगे, words problem, ओके, तो अब आप लोग जल से जल्दी work complete कीजिए, और हमें यहाँ पर send कीजिए, आगे की तयारी के लिए, आप लोग अपने book open कीजिए, और देखिए, कि आगे इसके question क्या है, ओके, बाई बाई, हैवे नाइस जी,